स्वागत है आप सभी का फैसोटिला फैंटिला में आई होप आपको पिछली रेश्पी पसंद आ रही होंगी आज हम बनाने जा रहे हैं मैक्सिकन बनाना तौर्टिया रहा है बनाना वास्तों में एक हेल्थ बंडल है क्योंकि इसमें बहुत सारे न्यूटियन्स पाए जाते हैं केल्सियम, आईरन, फाइबर्स देखें तो बनाना एक्तम इंस्टेंट इनर्जी का सोर्स है तो आज हम इसमें यूज करेंगे थोड़ा चॉकलेट का तो जो बच्चे ऐसे ही फॉल खाना पसंद नहीं करते हैं बनाना शेक्बीन पसंद नहीं करते हैं वो भी इसे बड़े चाओ के साथ खाते हैं पस यहाँ पर एक चीज का हमें ध्यान रखना है कि जब भी हमें खाना है तभी इसे तुरंद बनाए क्योंकि अगर हम इसे बहुत देर पहले बना कर रख लेते हैं तो ये काले पढ़ जाते हैं तो चले हम हम शुरू करते हैं अपने बनाना तौर्टिया सबसे पहले हम यहाँ पर दो बनाना लेंगे पके बनाना लेने हैं हमें कच्चे बनाना नहीं यूज़ करने हैं और बनाना जितने भी आप ले रहे हैं प्रत्यक बनाना के हिसाब से दो से तीन चम्मच आप यहाँ पर आटा या मैदा यूज़ करेंगे 100 ml यहाँ पर दूद लिया है थोड़ा नमक थोड़ा शक्कर और साथ में हनी सहत का यूज़ किया है चुकि दो बनाना मैंने लिये हैं तो यहाँ पर मैं मैदा ले रही हूँ 4 चम्मच मैंने लिया है आप यहाँ पर 6 चम्मच भी ले सकते हैं पहले हम इनका छिलका उतार लेंगे और मिक्सर जार में इसे डारेक्ट ट्रांसपर करेंगे सारे इंग्रीडेंट हमें इसमें ट्रांसपर कर देने हैं ये डाला मैंने मैदा थोड़ा सा इसमें डालेंगे बहुत थोड़ा सा नमत एक चमश शक्कर बहुत अच्छा कलर देता है सक्कर इसके साथ और दो चमश शहद अगर आप सक्कर नहीं डालना चाहते हैं तो इसकिप करके एक चमशेद और डाल दे 100 ml दूद्ध इसमें ट्रांसपर किया अब यहाँ पर 4-5 दाने काली मिर्च के डालें चाहे तो आप इलाइची भी डाल सकते हैं और आदा चमश यहाँ पर बेकिंग पाउडर एड़ कर रहे हैं और बनाना के साथ में नारियल का बहुत अच्छा कॉंबिनेशन होता है तो यहाँ पर एक चमश हमने डाला है नारियल का बूरा बस अब ढ़कन बंद करेंगे और हम इसका पेस्ट बना लेंगे एकदम स्मूथ पेस्ट बनाना है हमें और अगर आप केवल बनाना फ्लेवर के लिए यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर दूद और मैदा जादा भी डाल सकते हैं मैं नूट्रिशन के हिसाब से ले रही हूँ इसलिए मैंने बनाना और मैदा कम लिया है और बनाना जादा लिया है देखिए इस तरह से बन चुका हमारा पेस्ट इसे हम ट्रांसपर कर लेते हैं एक बर्तन में रेडी हो गया है पेस्ट हमारा इसकी हम कंसिस्टेंसी देखते हैं देखिए एकदम रणिंग है इतनी ही रखना है और अब हम एक पैन चढ़ाएंगे गैस पे और इसे ग्रीज करेंगे मैंने या शुद्धिगी का यूज किया है आप बटर का रिफाइंड आयल का यूज कर सकते हैं अब हम अपना बैटर इस पे डालेंगे आप अगर मोटे बनाना चाहते हैं तो इसे ऐसे ही डला रहने दे चाहें तो आप इस तरह से पैन को हिला करके इस्प्रेट कर सकते हैं फैला सकते हैं तो यह आपके पतले बनेंगे और आप चाहें तो जैसे आप डोसा बनाते हैं वैस इसे ही चम्मत से इसे फैला सकते हैं ये इतना बढ़ियां बैटर होता है कि आप जितना पतला चाहें जितना मोटा चाहें आप इसे बना सकते हैं तो ये आपकी पसंद के उपर है आप जितना भी पतला चाहें उतना भी रेडी कर सकते हैं देखें इसमें कितनी बढ़ियां ज जो जाली आ रही है वो इस बात को प्रूफ करती कि हमारा बैटर जो है वो बहुत ही अच्छा बना है बस अब थोड़ी देर बाद हम इसे साइड से थोड़ा सा उठा कर देख लेते हैं देखिए गोल्डन ब्राउन दिख रहा है इसे हम पल्टा लेंगे और दोनों तरफ हमे इसे अच्छी तरह से सेखना आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा बटर और लगा सकते हैं मैं यहाँ पर नहीं लगा रही हूँ कम बटर का यूज़ कर रही हूँ देखिए दोनों तरफ हमने सेख लिए है और अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे देखिए कितना बढ़िया कलर है और इसी तरह हम सारे अपने तॉर्टिया बना लेते हैं रेडियो हो गये हैं यहाँ पर 4-5 तौर्टिया बने हैं हमारे इतने बेटर में अब आप चाहें तो इन्हें ऐसे ही सर्व कर सकते हैं सेजवान चटनी के साथ में सर्व कर सकते हैं बच्चों के हिसाब से बना रहे हैं तो यहाँ पर एक चॉकलेट पाउडर में थोड़ा सा दूद एट किया है और देखिए इस तरह से यह हमने चॉकलेट सिरप रेडी कर लिया है चाहें तो यहाँ पर आप न्यूटिला का यूज भी कर सकते हैं और थोड़े से बनाना हमने एक बनाना को छोटे चोटे पीसेस में कट कर लिया अब देखिए यह हम चॉकलेट सिरप अपना तॉर्टिया में फैलाते हैं पूरी तरह से हमको स्प्रेट कर देना है इस तरह से अच्छे से और अब साइड में हम रखेंगे थोड़े से बनाना पीसेस और इन्हें रैप कर देंगे पूरी तरह से अच्छे से रैप करना है यह रेडी हो गया है हमारा रैप अब इस से इसे हम कट करेंगे देखें कितना बढ़िया दिख रहा है यह हमारा बस ध्यान यही रखना है मैंने बार-बार कहा कि जब हमें खाना है तब ही बनाए नहीं तो यह आइरन की प्रेजेंस के कारण यह ब्लैक पढ़ने लगेगा और चाहें आप तो केवल जो बच्चे बनाना पसंद नहीं कर रहे हैं देखके तो इस तरह से चौकलेट सिरप लगा करके इस तरह से रैप करके इन्हें सर्व कर सकते हैं तो आप इन्हें तीनों तरीके से खा सकते हैं और न्यूट्रिशन से भरपूर है यह हमारा चाहे तो आप इन्हें ब्रेकफास्ट में दें या साम को स्नेक्स के टाइम पे दें, बच्चे हर समय से पसंद करेंगे, क्योंकि इसमें हमने चॉकलेट भी एड़ किया है साथ में, अगर आपको रेस्पी पसंद आती है, तो प्लीज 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 जरूर लाइक, शेयर, कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, तो मिलते हम अगली रेस्पी के साथ में, तब तक के लिए, इस्टे होम, इस्टे सेफ, नमस्कार